हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? यहाँ पर आज हम लोग बात करने वाले हैं RRB ALP technician and SNT के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। इसका रिजल्ट कब तक आएंगे, इसके जो एएलपी पोस्ट का साइको टेस्ट लिया जाएगा ये कब तक ऑर्गेनाइज किए जाएंगे, और साथ में हम लोग बात करने वाले हैं आंसर की कब तक जारी होंगे। इन सारे चीज़ों के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। कल आप सभी को बहुत सारे कॉमेंट है कि ये सारी चीज़ कब तक होंगे। अनऑफिशियल है, पर ऑफिशियल से जो ऑफिशियल डेट आएंगे उससे आपको एक दो दिन डिफरेंस रहेंगे, इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहने जा रहे हैं। ऑफिशियल डेट के अकॉर्डिंग ही है। पर चलिए इस पर बात करते हैं, मैंने क्या कब तक आएंगे रिजल्ट, कब तक आएंगे आंसर की और कब तक होंगे साइको टेस्ट, इसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, शेयर भी करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं जो मैंने आप सभी को बताया है, आप सभी को कितना सही लगता है कि ये सही हो सकता है। तो चलिए इस पर बात करते हैं। Answer key will be upload 16 फरवरी या 18 फरवरी, 16 से 18 फरवरी के बीच में आ सकते हैं। मैक्सिमम चांस है कि 16 फरवरी को आपका आंसर की अपलोड हो जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर। मैक्सिमम चांसेस है, 99% चांस है कि आपको 16 फरवरी को ही आंसर की आए। उसके बाद हम लोग बात करें रिजल्ट, रिजल्ट के ऊपर यदि हम लोग बात करें तो first week of March maximum फरवरी में नहीं आ सकते हैं, इस पर ऑब्जेक्शन लिए जाएंगे। 10 दिन कम से कम आपको ऑब्जेक्शन के लिए टाइम दिए जाएंगे। तो जब 10 दिन आपके पास टाइम रहेगा तो कम से कम फिर उसके बाद दस, 5 से 10 दिन लगेंगे। तो यानी मैक्सिमम जो चांसेस रहेंगे फरवरी के फर्स्ट वीक में मुश्किल से पाँच वर्ष, पाँच मार्च, पाँच मार्च को रिजल्ट आपका आ सकते हैं, मैक्सिमम चांसेस है। अब हम लोग बात करें साइको टेस्ट के ऊपर, तो साइको टेस्ट आपका कंडक्ट करवाए जा सकते हैं 20 मार्च या 24 मार्च को, दोनों में से किसी एक डेट को, या 21-22 भी हो सकते हैं। मैक्सिमम चांसेस रहेंगे कि 24 मार्च को ही आपका ऑफिशियल तौर पर साइको टेस्ट कंडक्ट करवाया जाए। रिजल्ट आने के बाद आपके पास 20 दिन समय दिए जाएंगे और उस 20 दिन के बाद आपका साइको टेस्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैक्सिमम चांसेस है साइको टेस्ट बीस चौबीस मार्च को हो जाएंगे। 24 या 20 मार्च के बीच में आपका कभी भी ऑर्गेनाइज हो जाएंगे, इससे ज़्यादा आपको डिले नहीं होने जा रहा। अब इतना ही के आसपास सारे डेट एग्जाम डेट रहेंगे, ठीक है, और रहेंगे भी और कुछ चांसेस भी हैं। जैसे हम लोग बात करें रिजल्ट के ऊपर तो फर्स्ट वीक मार्च में मैक्सिमम चांसेस है 5 मार्च तक आपका ऑफिशियल आ जाए, चांसेस है। और जो 20 दिन के बाद उम्मीद है साइको टेस्ट कंडक्ट करवाने की, तो जो 20 दिन के बाद होते हैं 24 मार्च के आसपास आपको साइको टेस्ट कंडक्ट करवा दिए जाएंगे। ये सारे अपडेट अनऑफिशियल है, फिर भी ऑफिशियल के जो आएंगे और डेट उससे कम नहीं रहेगा। जो ऑफिशियल आएंगे लगभग लगभग सेम रहेंगे उसी तरह से, और उम्मीद है कि उसी तरह से सेम रहेंगे। तो चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।